नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, Public Asia में आपका स्वागत है। 2024 लोकसभा चुनाव जितना नजदीक आ रहा है उतना ही पक्ष और विपक्ष पार्टियां अपने अपने बयानबाजी में किए जा रहे दावों पर झूठी सहानुभूति लोगों को दिखा रहे हैं या खुद को तसल्ली दे रहे हैं। लेकिन आने वाले समय में कौन सत्ता में रहेगा, किसकी सरकार रहेगी, ये तो जनता तय करेगी। लेकिन चुनाव में जनता को धर्म के नाम पर बांटना या धर्म के नाम पर जनता में मतभेद पैदा करना कहां तक सही है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद दिनेश शर्मा ने शनिवार को अपने एक बयान में कहा कि मोदी और योगी विकास के आइडियल हैं। उत्तर प्रदेश के 80 सीटों पर पार्टी चुनाव जीतेगी और तीसरी बार मोदी प्रचंड बहुमत से प्रधानमंत्री बनेंगे। शर्मा ने जौनपुर में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि जौनपुर पंडित दीनदयाल उपाध्याय की कर्मभूमि रही है। वह यहाँ से चुनाव लड़े थे। पूरे देश में प्रधानमंत्री के द्वारा किए गए कार्यों से विपक्ष में घबराहट की स्थिति बनी है। जिस तरीके से केंद्र व प्रदेश सरकार की योजनाओं ने किसानों, युवाओं, महिलाओं और नौजवानों को लाभ पहुंचाया है, उसके साथ ही महिलाओं को 33% का आरक्षण प्रदान किया है। हमारे प्रधानमंत्री ओबीसी हैं और राष्ट्रपति आदिवासी, ये सब विपक्ष को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। उन्होंने आगे Congress पर आरोप लगाते हुए भी कहा कि वह अपने सहयोगियों के साथ सनातन धर्म के खिलाफ सक्रिय हैं, जिसमें प्रमुख सहयोगी स्टालिन का बेटा उदय Congress की शय पर सनातन धर्म को कोरोना, मलेरिया, डेंगू जैसे शब्दों से संबोधित किया है। हम उसे समाप्त कर देंगे। इससे पहले Congress ने श्री राम के बारे में कहा था कि राम काल्पनिक है। उन्होंने कहा कि मैं समझता हूं कि ये लोग देश को बांटना चाहते हैं। सनातन धर्म के खिलाफ जो आंतरिक साजिश है उसका शिकार कहीं ना कहीं यह लोग हैं। आपको क्या लगता है देश को वास्तव में कौन बांटने का प्रयास कर रहा है, BJP या Congress? कौन देश को धर्म के नाम पर बांट रहा है? आगे बताते हुए उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि प्रधानमंत्री ने सांस्कृतिक विरासत को सजाने का जो काम किया है वह ऐतिहासिक है। प्रधानमंत्री ने महाकालेश्वर, उज्जैन, काशी, विश्वनाथ, वाराणसी, मथुरा और विंध्याचल में जो काम किया है वह सांस्कृतिक विरासत के लिए एक उदाहरण है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में देश की ग्रोथ आज 7.8% हो गई है। भारत पांचवी महाशक्ति बन चुका है और तीसरी महाशक्ति बनने वाला है। इस बात में कोई शक नहीं कि प्रधानमंत्री ने देश के विकास में कितना योगदान दिया है, लेकिन इस बात से भी नकारा नहीं जा सकता कि हमारे देश में हमारी सांस्कृतिक हम भारतीयों की पहचान है। ठीक इसी तरह हमारे देश में रह रहे लोग जो अलग-अलग धर्मों, जातियों से हैं, उन सभी भारतीयों की पहचान में उनका धर्म एक हिस्सा है। यह संविधान कहता है कि हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, जिसे कोई राज्य राजनीति या किसी गैर धार्मिक मामले से धर्म को दूर रखे तथा सरकार धर्म के आधार पर किसी से भी कोई भेदभाव ना करे। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ किसी के धर्म का विरोध करना नहीं है, बल्कि सभी को अपने धार्मिक विश्वासों और मान्यताओं को पूरी तरह से आजादी से मानने की छूट देता है, उन्हें उनकी उस पहचान के साथ रहने की भी छूट देता है। तो ऐसे में यहाँ धर्म के नाम पर राजनीति क्यों की जा रही है, ये सवाल आपसे है।
आपका इस पर क्या विचार है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।